नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों मैं हूँ आलोग और आपको लेकर आया हूँ आज एक ऐसे मंदिर जो कि चित्रकूट से लगए 18 किलोमेटर की दूरी पर भरत कुप में इस्तित है और इस मंदिर का सीधा राष्ट है रामाय काल से जुड़ा हुआ है तो आएए इस मंदिर के दर्सन करते हैं और आपको बताते हैं कि इस मंदिर की क्या है खाचियत क्यों लोग यहां पर इतनी हजारों की संख्या में आते हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों इस मंदिर के अंदर एक ऐसा कुवा इस्तित है जहां पर बताया जाता है कि भगवान सिर्राम के राजया दुसेख के लिए इसी स्थान पर चारो धाम का जल लेकर भरजी आये थे तो चलिए इस मंदिर के दर्सन करते हैं अवी तो मेले कायोजन किया जा रहा है जहां पर सभी लोग आ रहा है मंदिर को देखने के लिए इस कुवाए को धिखाते है यह पूरा कुवा है जहां के आप देंख सकते हों यहां पर इस कुवां का धार्मित महातो गोशामी तूलसी राजी ने राम О्चरित मानस में को माता कैके की क्रिया कलाब से कापी दुखुआ था वह एउध्या की जनता के साथ राम को मनाने के लिए चित गूट आये थे साथ में प्रभु का राजप से करने को समस तीरतों का जल भी लाए गया था लेकिन भगवान राम 14 साल के वनवास को रहने के लिए द्रण पतिक ग प्रभु के राजप से किलेल आये थे वह इसे कुए में छोड़ दी और भगवान सी राम की खड़ा हूँ लेकर वापस लड़ गये तो दोस्तों ये कुवा के रहा साथ आपने समझ लिया है तो चलिया आपको इस मंदिर का दृस भी दिखाते हैं तो दोस्तों यहीं माना जाता है कि बुंदेर सास्कों के समय में इस मंदिर का निर्मार हुं था स्री राम का निचेद भनडारा प्रती मेर्ष्टर के यहां पर अंन् Canadा किया जाता है और यहां पूरी परिक्मा है जहांपर लोलोग Πरिक्मा करते हैं और आपको दिखाते हैं यह पुरा मंदीर है अंदर यहां यहां अंदर इसी इस circumstant पर देखि लिए चारों भईयों मंदिर बना हुआ है और यहीं पर त Raphae लोग आते हैं और सर्सन करते हैं और इसी इस्तान का विशेश महाद्र समय मंदिर आज ही लोगों में चर्चा का बिसे बना हुआ है तो दोस्तों हम आ गए हैं मंदिर के अंदर और आपको दिखाते हैं भब्ब मंदिर आप देख सकते हैं कि कितना भब्ब नजारा यहां पर है यहां पर सभी को वैसे अनुमत नहीं होती है लेकिन महाराजी ने हम यह अनुमत दी क्योंकि हम भारती सनकत को आगे बढ़ाने के लिए निरंतर अपना प्लास जारी है हमारा तो चलिए हम इस मंदिर के मुख द्वार पर हैं और आपको महाराजी से और बेकुस सुनाते है दोस्ति यह हैं मंदिर के अंदर का नजारा जहां स्रीबा की पिहारी मंदिर और चारों भाईयों का मंदिर रिष्टत है यहां पर पुजारी जी हमेशा रहते हैं जो कि यहां पर पूटो लेना और वीडियो बनाना मना है लेकिन हमाई लिए उन्होंने इजाज़त दिये और हमने इजाज़त लेकर यह वीडियो हम आप तक पहुंचा रहे हैं तो यहां पर यह दि एक दिन का बाल भोग आपको करवाना तो 500 रुपए आप यहां पर जमा करके करवा सकते हैं आज के वीडियो कैसा लगा कमेंट से थन में हमें जरूर बताईएगा और अगला वीडियो किस टॉपिक पर आपको चाहिए यह हमें लिखकर जरूर बताईगे मिलते हैं लिए वीडियो में